गाड़ी लेने का शौक सभी को होता है, लेकिन उसके बारे में पूरी जानकारी कम ही लोगों को होती है। जब भी हम नई गाड़ी खरीदने जाते हैं तो उस दौरान हमें गाड़ी के इंजन के स्पेसिफिकेशन के बारे में बताया जाता है। हालाँकि सही जानकारी न हो पाने के कारण हम कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों को इग्नोर कर देते हैं। इसलिए इस वीडियो के माध्यम से आज हम आपको इंजन के प्रकारों के बारे में बताने जा रहे हैं। चलिए एक एक कर समझते हैं इन इंजन के प्रकार के बारे में। Air cooled engine. Air cooled engine के नाम से ही पता चलता है कि कैसे एयर कूल्ड इंजन मोटर को ठंडा करने में हवा का इस्तेमाल करता है। इस इंजन में पंख होता है जो इंजन के चारों ओर हवा को फैलाने में मदद करता है, जिससे गर्मी फैलाने में मदद मिलती है। तीन प्रकार के इंजन में एयर कूल्ड इंजन सबसे हल्का होता है, क्योंकि इसमें रेडिएटर जैसे कई भाग नहीं होते हैं और ये तीन में सबसे अधिक लागत वाला इंजन होता है। भारत में बिकने वाले अधिकतर मोटरसाइकिलों में एयर कूल्ड इंजन का उपयोग होता है। Oil cooled engine. Oil cooled engine air cooled engine के समान ही है, क्योंकि ये चैनल एयर के लिए कूलिंग फिन्स को बरकरार रखता है। हालाँकि इसमें बाहर की ओर माउंटेड एक छोटा ऑयल कूलर भी मिलता है, जो इंजन ऑयल को air cooling पास करने में मदद करता है। इसे रेडिएटर की मदद से गर्म इंजन ऑयल दिया जाता है, जो तेल को ठंडा करने के लिए हवा का इस्तेमाल करता है, फिर इसे इंजन में वापस पंप किया जाता है। Liquid cooled engine. दुनिया भर में कारों और ट्रकों, मोटरसाइकिलों, एटीवी और सभी मोटर में लगभग द्वारा लिक्विड कूल्ड इंजन का उपयोग किया जाता है। ये सिस्टम लिक्विड कूल का इस्तेमाल करता है, जिसे बाहर की और रेडिएटर की मदद से ठंडा किया जाता है। सेटअप में एक रेडिएटर फैन है जो लगातार एक पंप के साथ चलता है। ये इंजन को गर्म टेम्परेचर पर बेहतर प्रदर्शन करने में मदद करता है, जिससे मोटर की लाइफ अधिक लंबी होती है।